विजयपुर विधानसभा और अन्य मुद्दों पर क्या बोले कांग्रेस जिला अध्यक्ष उपाध्यक्ष दीपक त्रिपाठी। खबर कराहल से है, जहां कांग्रेस से जिला उपाध्यक्ष दीपक त्रिपाठी ने आगामी चुनावों को लेकर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त की है। उन्होंने भाजपा सरकार को घेरते हुए बोला कि आज प्रदेश में नौकरी माफिया सक्रिय हैं, आए दिन घोटाले पर घोटाले हो रहे हैं, रोजगार के नाम पर युवाओं से पकौड़े तलवाए जा रहे हैं। लाडली बहना योजना भाजपा सरकार लाई है, पर उसके साथ साथ कई नियम भी साथ लाए है। हमारी कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है। हम प्रदेश की सभी महिलाओं को नारी सम्मान योजना के तहत बिना नियम पाबंदी के पंद्रह सौ रुपये देंगे, किसानों का कर्ज माफ करेंगे और बेरोजगारी युवाओं को रोजगार उपलब्ध कराएंगे। उन्होंने बताया कि अब की बार भाजपा में गुटबाजी साफ दिख रही है, आए दिन भाजपा खाली होती जा रही है और कांग्रेस की पूर्ण बहुमत की सरकार बनने जा रही है।
आज हम आपको मिलवाने जा रहे हैं एक ऐसी शख्सियत से जो कि विचारवान राजनीतिज्ञ के रूप में उनकी श्योपुर विधानसभा सियासत में उनकी पहचान होती है। हर विषय के संदर्भ में उनकी प्रखरता और उनकी विद्यता की परिचय लोग हम सबको देते रहते हैं। काफ़ी सेंस मुद्दों पे सीनियरिटी के हिसाब से वो जवाब देते हैं और काफ़ी पदों से उन्हें नवाजा भी गया है। हमारे साथ मौजूद हैं दीपक त्रिपाठी जी, जो कि जिला कांग्रेस के जिला उपाध्यक्ष हैं, कराल में संगठन मंत्री हैं और पूर्व में लैम्स के डायरेक्टर रह चुके हैं। काफ़ी पद हैं, पद ऐसे हैं जिन्होंने, जिनको इन्होंने अपने कदों से नवाजा है। पिताजी भी इनके राजनीतिक पृष्ठभूमि से थे, कराल के सरपंच रहे थे कई वर्ष, राजनीतिक परिवार है, डायरेक्टर भी रहे हैं। दीपक जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
श्रीवास्तव जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद जो आपके fast samachar के मंच पर आमंत्रित कर मुझे अपने विचार व्यक्त करने का अवसर दिया। और इसी के साथ मैं श्योपुर ज़िले के सभी नागरिकों के लिए रक्षाबंधन की हार्दिक शुभकामनाएं एवं गणेश चतुर्थी की मंगल कामना प्रेषित करता हूँ।
जी दीपक जी, विधानसभा चुनाव बिल्कुल अब आ ही चुके हैं। हम भी देख रहे हैं, आप भी देख रहे हैं कि रोज़ कुछ ना कुछ बदलाव, कुछ ना कुछ ऐसी घटनाएं घटती जा रही हैं। विधानसभा चुनाव में रामनिवास जी लगभग तय दावेदारी आपके यहाँ से करेंगे। क्या कहना चाहते हैं, इस बार सही रहेगा जीत का आंकड़ा या फिर से कुछ दो हज़ार तीन हज़ार वोटों से उनको मात खानी पड़ेगी?
देखिए, इस समय जो हमारे यहाँ पर जनता की जो आवाज़ है, जो जनता को जो जो आक्रोश है, वो आपको आपको भी आपके चैनलों द्वारा अवगत हो रहा है। जैसा कि आपको मालूम है कि आप तो सिर्फ हमारे विजयपुर विधानसभा की बात कर रहे हो, मैं कह रहा हूँ हमारा श्योपुर श्योपुर की दो मात्र सीट हैं अभी, दोनों दोनों सीट हमारी कांग्रेस की हैं। आप सर्वे देख लीजिए, आप जनता की दरबार में चले जाइए, आप नुक्कड़ सभाओं में देख रहे होंगे, आप हमेशा जो आक्रोश जनता में जो शिवराज सरकार के खिलाफ, जो भाजपा की जो की जो दोगली राजनीति जो लोग लोग कर रहे हैं, उनके खिलाफ जो आक्रोश जनता को देखने को मिल रहा है, वो आप भली बात ही आप परिचित हो उससे।
आप कहीं ना कहीं सही कह रहे हैं, लेकिन ये पुराने आंकड़े हैं। अभी आप नए आंकड़ों में देखें, मुख्यमंत्री जी ने जो लाडली बहना योजना लाए हैं, इस लाडली बहना योजना ने बहुत सारे आंकड़ों को बदल के रख दिया है। आप इस लाडली बहना योजना के बारे में हमें कोई एक बात बता दीजिए जो सरकार के खिलाफ ना हो।
देखिए, 19 साल शिवराज सरकार रही और वर्तमान में है। 19 साल से उनको लाडली बहना याद नहीं आई। अरे रामायण में साफ लिखा हुआ है, का वर्षा जब कृषि सुखानी, समय बिन पुण्य का पछतानी। जब हमारे क्षेत्र में अकाल पड़ रहा था, जब हमारे क्षेत्र में अति वर्षा हो रही थी, जब तो उनको लाडली बहना के बारे में कोई योजना नहीं आई कि रक्षाबंधन कैसे बनेगा। जब चुनाव आ गए तो उनको लिए अब लाडली बहना की याद आ गई। ये अब लुटिया मजने वाली है।
लाडली बहना योजना पे आप ये कहना चाहते हैं कि उनको लाडली बहना योजना बहुत समय पहले ला देनी चाहिए थी, जब से वो शासन में आए थे 2003 के बाद से ही। सर अभी ये कल ही एक फिर से योजना लॉन्च हुई है, गैस सिलेंडर साढ़े चार सौ रुपये में सावन के महीने में महिलाओं को दिया जा रहा है, जिससे कि महिलाएँ और ज़्यादा खर्चा उन पर ना हो। ढाई सौ रुपये भी उन्होंने लाडली बहना योजना के बढ़ा दिए हैं। तो ये काम तो ऐसे ही सरकार कर रही है कि इससे तो स्वाभाविक सा लग रहा है कि उनको फिर से बहुमत हासिल होगा।
आपको मिला क्या? साढ़े चार सौ में आपको तो फिर आप कह कह रहे हो?
मिला है।
आ, अभी अभी आपने आपको ध्यान हो शायद तो कैबिनेट मंत्री में वो कैबिनेट कैबिनेट मतलब हम जो शिवराज सरकार ने अभी फैसला दिया था कि हम कर्मचारियों की जो नौकरी की जो वो है ना वो उम्र बासठ साल की जगह हम तिरसठ साल कर रहे हैं, क्या वो आदेश मिल गया उनके लिए?
जी अभी रूलिंग तो खैर नहीं आई है, लेकिन ये तो घोषणा तो चल रही है।
तो घोषणा मंत्री हैं ये, घोषणा तो आप इनको कोई भी करवा दो, लेकिन धरातल पर कुछ नहीं है।
सर चुनावों की तैयारियों को देखते हुए शिवराज जी बिल्कुल अलर्ट मोड पर आ गए हैं। आप देख रहे हैं रोज सभा कर रहे हैं, तो आप भी देख रहे होंगे। सिंधिया जी का पूर्ण साथ उनके साथ है ही। पिछली बार बताया जाता है कि कांग्रेस को सिंहासन दिलाने में सिंधिया जी का बड़ा अहम योगदान था। इस बार सिंधिया जी दूसरी तरफ हैं। कांग्रेस इस बार ग्वालियर में वही परफॉर्मेंस कर पाएगी या कुछ आधे पर रह जाएगी? इस पे सर आप प्रकाश डालिए।
देखिए, साफ स्पष्ट है कि सिंधिया जी के जाने के बाद जो सीटें हमारी पचास साल से नहीं हो पाई हमारी, वो आज हमारे खाते में हैं। जैसे कि आप मुरैना मेयर की सीट दे, देख लीजिए, और आप ग्वालियर मेयर की सीट जो पचपन साल से साठ साल के करीब से मतलब भाजपा के खाते में थी, वो सिंधिया जी के जाने के बाद हमारे कांग्रेस में आ गई। वहाँ के दोनों मेयर हमारे कांग्रेस के हैं। और रही बात गुटबाजी वाली बात, तो गुटबाजी तो हमें तो कहीं नज़र नहीं आ रही कांग्रेस पार्टी में, लेकिन भाजपा में ज़रूर गुटबाजी साफ तौर पर स्पष्ट मैं देख रहा हूँ कि चाहे वो शिवराज भाजपा हो, चाहे वो महाराज भाजपा हो, चाहे वो नाराज़ भाजपा हो, तो तीन गुटों में भाजपा सिमटी हुई है और हमारी पार्टी में कहीं से कहीं तक कोई गुटबाजी नहीं है। और हम, हमारा सिर्फ एक ही मकसद है, जनता की के बीच जाना, जनता की सेवा करना।
के पास तो तमाम ऐसी योजनाएँ हैं, ऐसी उसकी स्कीम है जैसे वो जनता के बीच देखा बताएगी और उन योजनाओं के आधार पर तो जनता का आशीर्वाद उन्हें मिलना चाहिए। कांग्रेस के पास ऐसा क्या है जो जनता उन पर यकीन करे?
देखो, कांग्रेस के पास सबसे बड़ी ताकत है जनता की और आक्रोश जनता, जो समझ चुकी है कि हमारे हमारे साथ धोखा हुआ अभी तक। 19 साल 18 साल शासन को भाजपा के को हो चुका है और अभी तक उन, उनको सिर्फ घोषणाएँ घोषणाएँ मिली हैं, उनको कोई ऐसा अभी तक कोई ठोस वो नहीं मिला है। जैसे कि आप कराल में ले लो, आप नगर पंचायत की घोषणा की थी, अभी तक हुई या नहीं हुई अभी? उस उसके बाद में पटवारी घोटाला, तो सबसे बड़ा आक्रोश तो वो है जनता के पास।
सर, आप पटवारी फर्जीवाड़े के जो आरोप लगे हैं वो तो अभी जांच चल रही है, उसकी एक कमेटी बिठा ली गई है उसमें। आप कैसे कह सकते हैं सर फर्जीवाड़ा हुआ है?
अरे क्यों नहीं हुआ? घर पे बयानबाजी हुई है। तो आप अब आप, आप कैसे कह रहे हो ये वाली बात के भर्ती में कोई अच्छा काम हुआ है?
ये बात तो सही है सर, वो अभी जांच के बाद उसका बिल्कुल मुद्दा सामने आएगा। बेरोजगारी की बात आप करते हैं सर, सरकार कहती है कि बेरोजगारी के आंकड़े घट रहे हैं, बेरोजगारी का रेशो घट रहा है, रोजगार का रेशो बढ़ रहा है, तो वो तो रोजगार उपलब्ध करा रही है सर madhya pradesh में सरकार तो।
कौन सा रोजगार उपलब्ध कराया है? आप तो ये कहोगे पकौड़ा तलना कोई रोजगार है, ठेला चलाना, ऑटो चलाना ये रोजगार है। अरे ये तो आज का युवा वैसे ही बहुत एक्टिव हो चुका है, उसको क्या करना है क्या नहीं करना, बेचारा मजबूरी बस कर रहा है वो तो। शासन का उसमें क्या है उसका, ऐसा कर लो वैसा कर लो। तो गवर्नमेंट जॉब कितने मिले हैं आप तो आप उनके बारे में बताइए आप।
अच्छा, आपकी नज़र में सही है, गवर्नमेंट जॉब है उसको रोजगार के रूप में माना जाएगा, आपका ये कहना और होना भी चाहिए। चुनाव आ रहे हैं सर, आपके नेता प्रतिपक्ष हैं, बहुत ही दिग्गज नेता हैं गोविंद सिंह जी। गोविंद सिंह जी को घेरने के लिए उन्हीं के गढ़ में बीजेपी ने बड़ी ही अच्छी रणनीति रची है। मंत्रियों को चुनाव के प्रचार के लिए लगाया गया है और चुनाव के लिए काफ़ी सारी योजनाएं लार के लिए दे दी हैं कि ये स्कीम हम पास करेंगे, ये स्कीम हम पास करेंगे। क्या लगता है सर, जो अपराजित अपराजित विधायक हैं, लग, अब अपराजित रह पाएंगे या रिकॉर्ड टूट जाएगा?
देखिए, गोविंद सिंह जी हमारे चंबल संभाग के, ग्वालियर चंबल संभाग के बहुत बड़े नेता हैं और उनको पटकनी देना आता है।
जो लगातार सात बार के विधायक हों तो उनके लिए कैसे उन्हें उन्हें मालूम है हमें हमारे हमारा जो प्रतिद्वंदी है, कोई भी जैसे एक्स वाई जेड कोई भी पार्टी का हो, उन्हें पटकनी देना आता है, वो अच्छी तरह जानते हैं कि मुझे इसे किस तरह पटकनी देनी है। इसलिए हम उनकी सीट पर कोई संदेह वाली बात नहीं है और उनकी वजह से उनके पास है।
आप कह रहे हैं सर कि लगातार सात बार विधायक हैं, उनको हराना भी आता है। रामनिवास जी भी सर लगातार पाँच बार विधायक थे, हारे तो सर वो भी थे, भले ही हार का आंकड़ा कम था, लेकिन सर हार हार होती है, लोकतंत्र की यही तो खूबसूरती है। फिर उन पे ये फॉर्मूला क्यों नहीं चला?
देखिए, हारने को तो जनता का आशीर्वाद है, ये जनता जनार्दन का जो भी निर्णय हो वो तो स्वीकार करना ही पड़ता है। और रही बात, देखो इंदिरा गांधी हार गई, अटल बिहारी वाजपेयी हार गए, सिंधिया जी हार गए, और एक आपने देखा होगा कि अंग्रेजी में कहावत है, the failure of the failure of the success, असफलता ही सफलता की सीढ़ी होती है। तो उसमें कोई ऐसी बात नहीं है, जनता का जो भी आशीर्वाद हो वो तो फिर स्वीकार करना ही पड़ता है आदमी के लिए। और जो भी हो उसमें ऐसी कोई बात नहीं है। हमारे रामनिवास जी हारे ज़रूर हैं, लेकिन सुनो, वो उससे भी कई गुना उनकी जो आज की तारीख में हम विजयपुर विधानसभा में मैं देख रहा हूँ और मैं क्षेत्र में जाता हूँ और मैं जब जब भी हमारे कार्यकर्ता आए और हम जनता के बीच जाता हूँ तो उनके प्रति इतनी सद्भावना है कि आज की तारीख में उनकी प्रचंड बहुमत से और प्रचंड वोटरों से उनकी जीत सुनिश्चित है।
वहीं थी ग्वालियर, किस तरह से देखती हैं पार्टी को क्या ताकत इससे मिली है?
देखिए, आपने देखा होगा ग्वालियर में जब वो हमारी प्रियंका गांधी जी आई थी तो उसमें उस वक्त मैं खुद गया था उस प्रोग्राम में, और चैनलों के माध्यम से भी आपने देखा होगा कि उसमें ढाई से तीन लाख करीब जनता ग्वालियर में समय समय मतलब बहुत समय नहीं सम रही थी उस वक्त मैंने देखा था, और इतनी तादाद में लोग वहाँ पर एकजुट होकर पहुँचे थे कि बुजुर्ग लोग तो जे जे तक कह रहे थे कि या तो हमने इंदिरा गांधी जी की रैलियों में ऐसा देखा था जैसे कि, और आज हम प्रियंका गांधी की रैलियों में देख रहे हैं, तो उनको आज की तारीख में वो इंदिरा गांधी की छवि उनमें नज़र आती है। और आपने देखा होगा कि ज़्यादातर अब सीएम की जो होती हैं सभाएँ, उनमें आपको भीड़ तक नज़र नहीं आती। और मैंने तो ये भी अभी एक वीडियो देखा था, उसमें मैंने साफ देखा था कि उसमें एक कलेक्टर मैडम कह रही हैं और उनसे जो छोटे अधिकारी उनको निर्देशित कर रही हैं वो, और महिलाओं को निर्देशित कर रही हैं कि तुम कहीं से भी भीड़ लाओ, और मुझे सीएम के प्रोग्राम में भीड़ ज़रूरी है।
सर, विधानसभा चुनाव की पहली सूची बीजेपी ने जारी कर दी है, अपने उनतालीस इकतालीस विधायकों की सूची जारी हो गई है। रोज हम देख रहे हैं कि जैसी सूची जब से जारी हुई है, ये पार्टी छोड़कर गए, आज ये गए, आज ये भी चले गए और सब कांग्रेस का दामन थाम रहे हैं। कांग्रेस उन पर भरोसा भी जता रही है, उनको पार्टी की सदस्यता दे रही है। जब कांग्रेस टिकट की सूची जारी करेगी तो क्या सर ये नज़ारा कांग्रेस में देखने को नहीं मिलेगा?
क्यों? हमारी कांग्रेस पार्टी ने इकतालीस और बयालीस विधायकों के हरी झंडी दे दी है कमलनाथ जी ने, और अधिकांशतः हमारे श्योपुर का और और विजयपुर का भी टिकट फाइनल सही है, इकतालीस बयालीस। लेकिन हमारे यहाँ तो किसी प्रकार की ऐसी कोई बात नहीं है, और है तो वो ज़्यादातर भाजपा में ही होगी, और भाजपा में ही सबसे ज़्यादा गुटबाजी है, भाजपा में ही सबसे ज़्यादा इस वक्त टिकटों के ऊपर मारामारी चल रही है। और हमारे यहाँ तो जो योग कर्मठ और जनता के बीच में जो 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 जिनके एग्जिट पोल जो मतलब जिनके सर, सर्वे आ रहा है और जनता उनको चाह रही है और और उन्हीं को हमारे कमलनाथ जी हरी झंडी दे रहे हैं और उनके लिए किसी प्रकार की कोई दिक्कत भी नहीं है।
कांग्रेस और सरकार बनाने की बात सर आप करते हैं कि पूर्ण बहुमत से सरकार बनाएँगे, क्या मुद्दे हैं सर, क्या ऐसी उपलब्धियाँ हैं, उनकी श्रृंखला क्या है, आप बता सकते हैं जिससे कि कांग्रेस पे लोग भरोसा जताएँ और फिर से कांग्रेस की सरकार बनाएँ?
देखिए, सबसे पहले तो नारी के सम्मान में कमलनाथ जी हमारे मैदान में आ चुके हैं और उनके लिए उन्होंने स, देखो सबसे पहले पहले तो मैं पिछड़ा वर्ग के लिए उन्होंने सत्ताईस परसेंट आरक्षण के बारे में बात कही है और उसके बाद में किसानों का कर्ज माफ़ी नंबर
कांग्रेस की यहाँ बड़ी अच्छी फीडबैक है, कांग्रेस की यहाँ ज़्यादा लोकप्रियता है, लेकिन 2018 में हमने देखा था कि आपके विधायक कुछ वोटों से चुनाव हार गए थे। सिटिंग एमएलए अभी बीजेपी से सीताराम जी हैं। क्या किस बुनियाद पर सर आप ये कह रहे हैं कि यहाँ पे कांग्रेस की लोकप्रियता है?
ऐसा है जैसे कि आप कराल की सबसे बड़ी पंचायत हमारी कराली आती है, कराल का सरपंच हमारा कांग्रेसी और जनपद अध्यक्ष हमारा कांग्रेसी और ज़िले की सदस्य भी हमारी कांग्रेसी है गीताबाई यादवासी। और जैसा कि आप जानते हो और आपने देखा भी है, अगर थोड़ा हमारे साथ अगर धोखेबाजी और थोड़ा चाल फरेब नहीं होता तो हमारी जिला पंचायत अध्यक्ष भी हमारी कांग्रेसी बैठी होती।
आप देखिए दीपक जी, मंत्रिमंडल विस्तार शिवराज सिंह जी ने किया है कल, तीन मंत्री और आ गए हैं कैबिनेट में, नए नवेले मंत्री हैं, कांग्रेस और अन्य पार्टियाँ आरोप लगा रही हैं कि विदाई की बेला है और स्वागत गीत गाए जा रहे हैं। आप इन मंत्रियों को जो नवाजा गया है इनको मंत्री पद से, क्या कहना चाहते हैं इनके बारे
देखिए, अभी जो दिसंबर में विधानसभा चुनाव होना है मध्य प्रदेश में, और ऐसे समय में मंत्रिमंडल का आप सिर्फ एक डेढ़ दो महीने के लिए आप मंत्री बना रहे हो, तो उनके लिए सबसे बड़ा ये ये डर सता रहा है कि ये कहीं हमारे साथ भितरघात ना हो जाए। भितरघात के कारण ही ये इनको मंत्रिमंडल में जगह दी गई है। अगर इनको मंत्री पद से नवाजा जाना था तो इनको आज से दो साल पहले, डेढ़ साल पहले बना दिया करते थे। मतलब उससे क्या है कि ये अपने क्षेत्र में जाकर विकास करवाते, जनता के समक्ष जब पहुँचते, तो उससे क्या है जनता का और क्षेत्र का विकास होता। और वैसे भी जब दिया जलता है, लास्ट में जब दिया जलता है तो आपने देखा होगा कि ज़्यादा रोशनी देता है। तो वैसे ही उस सरकार का है कि जब ये अब जा रही है तो ज़्यादा लो देगी। और लास्ट तो सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि कूनो सेंचुरी के बारे में पूछ रहे हो ना, तो गैरों की ना गैरों की और कूनो सेंचुरी है शेरों की। उसमें शेर अगर बसाए जाते तो वो बहुत सौ में से सौ नहीं में सौ में से डेढ़ सौ परसेंट बिल्कुल शेर उसमें बाकायदा अपना स्वस्थ जीवन व्यतीत कर रहे होते। लेकिन चीता चीता कहीं से कहीं तक उसमें है ही नहीं। और जो हमारी जो जनता और बनेगी।
में? अंतिम सवाल दीपक जी आपसे, बहुत काफ़ी लंबी श्रृंखला थी सवालों की, आपने सबके जवाबों पर प्रकाश डाला। अब आप अंत में ये बता दीजिए कि कांग्रेस मध्य प्रदेश में विधानसभा की कितनी सीटें जीतेगी?
देखिए, एग्जिट पोलों में साफ स्पष्ट ये पहले ही हो, हो चुका है कि हमारी सरकार 150 से ऊपर ही जा रही है। 230 230 विधानसभा में 150 के ऊपर, मतलब 150 पार हमारी कांग्रेस पार्टी के 150 के ऊपर विधायक बनने जा रहे हैं। और हमारे माननीय कमलनाथ जी पुनः सीएम की मुख्यमंत्री कुर्सी संभालेंगे और जनता जनार्दन का आशीर्वाद उनके साथ है और हमारी शुभकामनाएं उनके साथ हैं। और उनकी जो नम सबसे बड़ी एक उनमें खूबी है कि वो जो भी कहते हैं वो करते हैं, वो कभी लॉलीपॉप नहीं देते।
हमारे साथ जुड़े थे दीपक त्रिपाठी जी, जो जिला उपाध्यक्ष हैं। इन्होंने हमारे लंबे सवालों की श्रृंखला के सारे जवाब दिए। इन्होंने विधानसभा में पूर्ण बहुमत से सरकार बनने की कांग्रेस की बात कही। कह रहे हैं कि 150 प्लस सीटों के साथ हमारी सरकार बनने जा रही है। अंततः तो चुनाव तय करेंगे कि 150 सीटें किसकी आ रही है और 90 सीटें किसकी आ रही है और किसकी सरकार बनेगी। बहुत बहुत धन्यवाद।